मुखमंत्री के अजरिवार ने वुराड़ी विधायत सची जहा के शाथी यमुना किनारे की छट पूजा पूजा को आरती वुराड़ी लाके में भी यमुना किनारे छट खाट बनाया गया जिसमें दिल्ली सरकार की तरफ से तामाम सुवधाय दी गई और आज इसी छट खाट पर लोगों के पीछ दिल्ली के मुखमंत्री अर्विन केजरिवाल पहुचे जहां उन्होंने लोगों को छट की बढ़ाय तो दी साथ ही साथ अपने द्वारा कराए के काम गिनाने में भी नहीं सुके कहा पांच साल पहले 73 छट खाट थे जिन पर सरकार इंतजाम करती थी अब इनकी शंखिया 1200 हो गई छट पूजा के दिन मंचिसे दिल्ली के मुखमंत्री अर्विन केजरिवाल का भाषण सुनकर ये साथ कहा जा सकता है कि इस बार का छट चुनावी छट है और ऐसे में मुखमंत्री खुद छट खाटों पर जा रहे हैं और आने वाले चुनाव को मदे नजर रखते हुए अपने द्वारा करे हुए कामों को फी जानता के बीच रखा है ये से दिल्ली से राजी तिवारी के एक खास्ट पोर्ण तो अपने पुर्वाचली भाईयों को दूर दूर जाना पड़ता था चटी का तोर मनाने के लिए पूरी दिल्ली में 73 घाट होते थे अब पूरी दिल्ली में 1200 के खरीब घाट कर दी है चोटे चोटे कोलोनियों में महलों में अब लोगों को अपने घर के पास ही घाट मिल खार वहां के गाओं गाओं से आएं आपका एक घर वहां पे है आप लोग दिल्ली में आए आप लोगों ने दिल्ली को अपना घर बनाया हमारी भी पूरी कोशिश रहती है कि जितनी कोशिश करके आपको यहां पे जितनी सुविधाएं हो सके हम उतनी सुविधा मुहया कर आप में से कच्छी कॉलोनियों में रहती हैं. सदके नालीय, गलीय, पानी की पाइपलाइन, सीवर की पाइपलाइन डलवाई हैं. कुछ हभी रहे गई हैं. उनमें भी कर रहे हैं. मुझे लगता है, एक से डेख साल के अंदर jतनी बच्ची हुई गलीय, जाने वहां भी यह चार काम हम लगके करवा रहे हैं गलियां नालियां पानी की पैपलाइन और सीवर की पाइपलाइन सबसे पहले छट चट यहार की सब लोगों को बहुत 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 बढ़ाई और पूरी दिल्ली के अंदर हम लोगों हुप ने लोगों के लिए चठ त्योहर मनाने के लिए काफी इंतिजाम की हैं पांच साल पहले हम那么 फोरी दिलि में 63 गाटों के उपर चठ किवहर मनाये जाता था है इसकी वज़से लोगों को काफिल तकलीफ होती थी दूर दूर जाना पड़ता था अब पूरी दिली में 1200 जगहों के उपर घाटों के उपर हम लोगों ने छट क्योहर मनाने का इंतिजाम किया है सरकार की और से हमने अपनी पूरी कोशेश करके अच्छे से अच्छे इंतिजाम की हैं और मैं उम्मीद क प्रोसेस चल रहा है कईयों को पक्का किया है थोड़ा सा समय लगता है सर एक सवाल से हटके तीस हदारी में जो आज वाक्या हुआ है उसको लेके क्या कहेंगे जिस तरीके से वाकीलों और दिल्ली कुलिस के इसको ने जड़ा हुई है अभी मैं रिपोर्ट लेनी की कर रहा हूं पूरी मुझे स्थिती पता नहीं है लेकिन किसी भी तरह की हिंसा अच्छी नहीं है किसी भी तरफ से अगर हिंसा हुई है तो वह अच्छी नहीं है सर बुराडी के आज इस धाट पे खुद सीम आये थे उन्होंने यहां पूजा करी इस तरीके का उत्साहर लोगों में था खास्तोर देखियो लोगों में बहुत उस्साहर था बहुत दिश्तरपरी से लोग इंतियार कर रहे थे और मैं धन्यबाद भी करता हूं सीम साहब क कि उन्होंने आज हमारे घाट पर आ करके बजरंगी घाट पर आ करके अपने छटी मया को अर्ग दिया पूजा अर्चना की उसके लिए मैं उनका भी सरा अभारु देखित करता हूं खास दोर पर बुरारी की बात की जाए तो फूरवांचल के लोग यहां बहुत बढ़ी तादाद में रहते हैं उन लोगों के लिए क्या घाट की संखिया और आगे बढाने की उमीदें ने क्या कोशिश रहेंगी लगातार हमारी कोशिश यह है कि लोगों को बहुत दूर जाना पर यह पूजा करने के लिए अपने अगल वगल में अगर कहीं कोई जगह है कहीं कोई जोड़ है कहीं कोई पॉंड है तो वहीं पर वबस्ता की जाए यह लगात उत्रुत्तर बढ़ती रहेगी यह सफर 72 से शुरू हुआ था आज लभग 12 से पहुंच गया यह पता रहेगा